ओम शान्ती आज 18 नवेंबर 2022 के बाबा के अनमोल मदुर महावाद के सुनेंगे। आज की मुली में बाबा कहे कि बच्चे जब ब्रमा बाबा की बानप्रस थवस्था होती है अर्था साथ वर्ष पूरे होते हैं तब परमात्मा इस संसार में उतरीत होते हैं। और परमात्मा का आना माना बाबा कहे सारे संसार की भी वानप्रस थवस्था मानी जाती है क्योंकि बाब आते ही है सब को वानी से परे ले जाने के लिए। फिर बाबा ने कहा बचे तुम्हें बाप अपनी गोद मिलेते हैं। इसलिए तुम बच्चों को बाप की हर श्रीमत को बहुत accurately follow करना है। साथ में यह भी नशा रहे के हम Godly Students हैं। और जब यह नशा रहेगा तो बाबा कहे यह ईश्वर्य पढ़ाई अच्छी तरह से पढ़ सकेगे। तो सुनते हैं आज बाबा के मदूर महावा के ओम शांती, मीठे बचे, तुमने जीते जी बेहत के बाप की गोद ली है। उनकी संतान बने हो, तो श्रीमत पर जरूर चलना है। हर डाइरेक्शन अमल में लाना है। आज की मुरली से प्रश्न है, स्रिष्टी की वानप्रस्थ अवस्था कब से शुरू होती है और क्यों। उत्तर, जब शिव बाबा इस ब्रह्मातन में प्रवेश करते हैं, तब से सारी स्रिष्टी की वानप्रस्थ अवस्था शुरू होती है। क्योंकि बाप सब को वापस ले जाने के लिए आये है इस समय छोटे बड़े सब की वानप्रस्थवस्था है सब को मीठे घर मुक्ति धाम वापस जाना है फिर जीवन मुक्ति में आना है वैसे भी बाप जब इस ब्रह्मातन में प्रवेश करते हैं तो इनके आयू 60 वर्ष की होती है इनके भी वानप्रस्थवस्था होती है आज की मुडली से पहले गीत बजा है मरना तेरी गली में, जीना तेरी गली में ओम शंति यह किसकी गली में आकर मरना होता है मनुष्य चाहते हैं कि हम मुक्ति धाम में जाएं परमपिता परमात्मा शिबाबा की विजय माला में पिरो जाए बच्चे जानते हैं जो भी मनुष्य मात्र की आत्माई हैं वो बाप के गले का हार जरूर है जैसे लौकिक बाप की रचना लौकिक बाप के गले का हार है बच्चे बाप को बाप बच्चे को याद करते हैं वैसे वास्तों में जो भी आत्माएं हैं वो सब याद करती है परम पिता परमात्मा बाप को वो है हद का बाप यह है बेहद का बाप हर एक मनुष्य चाहते हैं हम मुक्ती प्राप्त करें क्योंकि निराकार के गले का हार अर्थात मुक्ती और विश्णू के गले का हार अर्थात जीवन मुक्ती बाप मुक्ती और जीवन मुक्ती देते हैं बेहत के बाप के बच्चे बनेंगे तो उनके गले का हार होंगे लौकिक माबाप के गले का हार है बच्चे वो खुद माबाप भी किसी के बच्चे होते हैं लावा कहे वो खुद माबाप भी किसी के बच्चे होते हैं गाते हैं तुम मात पिता हम बालकते रहे जब हम तुम्हारे गले का हार बनेंगे तब हम सदा सुखी होंगे शिबाबा को कहते हैं जब हम तुम्हारे गले का हार बनेंगे तब हम सदा सुखी होंगे बेहत के बाप को याद करते हैं परंतु उनके गले का हार कैसे बनेंगे वह आश रहती है तो जब त्रिमूर्ति शिवाबा आए आकर तीनों को रचे ब्रह्मा, विष्नो, शंकर को तब ब्रह्मा द्वारा बेहत बाप के गले का हार बन सके पहले लौकिक माबाप के गले का हार है उनसे जीतेजी मर कर लौकिक मात पिता से जीतेजी मर कर पारलौकिक बाप का बने तब वर्सा मिले जैसे कोई शहुकार गरीब के बच्चे को एड़ाप करते हैं तो आकर शहुकार की गोद लेते हैं जीतेजी वह गरीब भी जीते तो है न दोनों याद रहते हैं तुमको भी लौकिक और पारलौकिक दोनु संबन याद है, दोनु से मिलन होता है, तुमने पारलौकिक माबाप की गोद ली है, उनसे सुख घनेरे लेने लिए, वह हुई हद की गोद, यह है बेहत की गोद, जीते जी गोद ली है, जानते हो, इनकी गोद लेने से हम देवी देवता कुल में सुख घनेरे पाएंगे, तो जिस मात पिता की संतान बने हो, उनको जरूर याद करना पड़े, बाबा कहे, जिस मात पिता की संतान बने हो, जरूर उनको याद करना पड़े, श्रीमत तो गई हुई है न, अब तुम प्रैक्टिकल उनकी मत पर चल रहे हो ऐसे भी नहीं, जट से सब एडॉप्ट हो जाते हैं, नहीं, आहिस्ते आहिस्ते बनते हैं अब देवी देवता धर्म की स्थापना हो रही है, जाड धीरे धीरे वृत्ती को पाता है क्रिश्चन का भी पहले क्रैस्ट आता है, फिर दस, बीस, पचास बढ़ते जाते हैं यह जाड यहां सामने बढ़ता है, क्रैस्ट चला जाता है, फिर भी आकर अंत में शामिल होता है यह तो बेहत का पात है, बहुतों को शिव बाबा के गले का हार बनना पड़ेगा तब फिर विश्णू के गले का हार बनेंगे, शिव बाबा तो है निराकार ब्रह्मा द्वारा मुखों शावली रचते हैं, त्रे मुर्ती शिव का भी अर्थ है, त्रे मुर्ती ब्रह्मा का अर्थ नहीं निकलता बाबा करेक्षन भी करते रहते हैं, शास्त्र की बातों को बाबा करेक्षन भी करते रहते हैं गोले के नीचे लिखना है स्वदर्शन चक्र, न की चर्खा, उस गवर्मेंट का चर्खा लगा हुआ है यहां स्वदर्शन चक्र है, दिन प्रती दिन करेक्शन होती रहती है, बाबा ने समझाया है, क्या समझाया है, हमेशा त्री मुर्ती शिव जैनती कहना है, खाली शिव जैनती में या शिव रात्री में, बाबा करेक्शन देते हैं, हमेशा त्री मुर्ती शिव जैनती कहना है शिव बाबा ब्रह्मा द्वारा वर्सा देते हैं शिव बाबा है तो वर्सा भी साथ में जरू चाहिए तो यह विश्नु है वर्सा फिर शंकर द्वारा विनाश कहा हुआ है इसलिए त्रीमूर्ती का चित्र है मुख्य त्रीमूर्ती चित्र चला आया है बावा कहे त्रीमूर्ती चित्र चला आया है, वहां भी तुम राज्य करते हो तो तक्त के पिछाडी विश्नु का चित्र रहता है, सत्योग में लक्षमी नारायन के तक्त के पिछाडी विश्नु का चित्र रहता है, यहां जैसे coat of arms है, इसका अर्थ मनुष्य नहीं जानते, बाप ने तुम बच्चों को समझाया है यह ज्ञान अभी तुमको मिला है देवताओं के पास यह ज्ञान नहीं रहता तीसरा नेत्र तुम ब्रामनों का खुलता है बाप कितना सहथ समझाते हैं मन मना अपो बाप और वर्से को याद करो ब्रह्मा मुख वंशावली हो ना तुम ज्ञान गंगाएं भी ठहरे तुम हो ज्ञान सागर द्वारा ब्रह्मा मुख कवल से निकली हुई मुख वंशावली ज्ञान कुमार कुमारिया ब्रह्मा मुख कमल से निकली हुई मुखोंग शावली ज्यान कुमार कुमारियां तो तुम हो ज्यान सागर के बच्चे बाबा कहें ये स्पष्ट होना चाहिए कि तुम हो उस ज्यान सागर के बच्चे वास्तों में सच्चा सच्चा तिर्थ तो यह है आत्मा और परमात्मा का यह है सच्चा संगम ज्यान सागर और ज्यान गंगा हैं यह बड़ी गुप्त समझने की बाते हैं मोटी बुद्धी वाले यह नहीं समझ सकेंगे उन्हों के लिए फिर सहज युक्ति है शिव बाबा और वर्से को याद करें मोटी बुद्धी वाले यह नहीं समझ सकते तो बाबा उनके लिए भी युक्ति बताते कि शिव बाबा और वर्से को याद करो इन द्वारा यह बुद्धी में होने से खुशी का पारा चड़ेगा गौडली स्टूडन्ट लाइफ है ना बेहत का बाब हमको पढ़ा रहे है अभी तुम्हारी बुद्धी में राजयोग का ज्यान है जिससे तुम प्रालब्द पाते हो वहाँ इस नौलेज की दरकार में है दरकार यहाँ है इस नौलेज की दरकार बाबा कहे यहाँ है बाब कहते हैं कल्प कल्प में आकर राजयोग सिखाता हूं रचना के आदी मध्यांत का राज समझाता हूं कि यह चक्र कैसे फिरता है महिमा सारी संगम की है जबकि पतीत पावन बाब आकर पुरानी दुनिया से नई दुनिया में ले जाते हैं पुरानी दुनिया के विनाश के लिए तैयारियां हो रही है देखते हो आज कल दुनिया में क्या क्या हो रहा है त्रक्टिकली इस समय देखो इतने साल पहले बाबा की मुरली चली थी लेकिन इस समय कितने सटीट वैठ थे तो बाबा कहे देखते हो आज कल दुनिया में क्या क्या हो रहा है आज बाच्षा है कल मिलिटरी बिगड़ती तो बाच्षा को भी कैदी बना देती है कोई को भी मार डालते है ऐसे बहुत केस होते रहते है आज कल कोई बात पर भरोसा नहीं है दुख ही दुख है आज किसको बच्चा हुआ खुशी होगी कल मर गया तो दुख है ही दुख की दुनिया अब बाप नई सुख की दुनिया का लायक बना रहे है बाप समझाते हैं बच्चे तुम सो देवी देवता थे अभी असुर्बन पड़े हो कल तुम देवताओं की महिमा गाते थे अपने को पापी नीच कहते थे कहते हैं हम नेरगुण हारे में कोई गुण नाही तो जरूर कोई पर तरस किया होगा इन देवताओं को किसने गुणमान बनाया यह अभी तुम जानते हो परम, पिता, परमात्म, बिगर कोई देवताओं बना न सके मनुष्य बिलकुल विकारी पतीत बन पड़े हैं बुडे हो जाते हैं तो भी विकार नहीं छोड़ते हैं नई तो काईदा है साथ वर्ष के बाद वानप्रस्थ लेना चाहिए पहले ऐसे करते थे साथ वर्ष के अंदर अपना बोज उतार कर बच्चों को दे देते थे अब साथ वर्ष की आयू में भी बच्चे पैदा करते रहते हैं बाब कहते हैं, इनकी साथ वर्ष की आयू में, बहुत जन्म के अंत के भी अंत में, जब इनकी वानप्रस्थ अवस्था हुई, तब मैंने प्रवेश किया, तब इसने भी सब कुछ छोड़ा, बाब के आने से सारी दुनिया के लिए, बाबा के आने से सारी दुनिया के लिए वानप्रस्थ अवस्था हो जाती है, क्योंकि सब को जाना है वापिस, इसलिए बाब कहते हैं, माम एकम याद करो, छोटा वा बड़ा कोई भी रहेगा नहीं, बाब आकर सब को मीठा बनाते हैं, बाबा आकर हमको कितना मीठा बनाते हैं, मुक्ति जीवन मुक्ति दोनों मीठे धाम है विनाश सबका होना है हिसाब किताब चुक्तू भी सबका होता है सजा खाने में देरी नहीं लगती जैसे काशी कलवट खाते हैं तो पापों से मुक्त हो जाते हैं फिर नए सिर हिसाब शुरू हो जाता है बाकी मुक्ती में एक भी नहीं जाते, वह समझते हैं, शिवपर कुरबान हो, निर्वान धाम चले जाएंगे, बाप कहते वापस कोई जा नहीं सकते, पुनरजनम तो सब को लेना है, यह पहला नमबर ही पूरे पुनर जनम लेते हैं, तो चरूर पीछे वाले भी लेंगे, तुमने 84 जनम लिये हैं, शुरू से ही तुम्हारा पाठ चलता है, तुम्हारा यह है कल्याकरी लीप जनम. इस जनम में अत्वा, इस धर्माव युग में तुम धर्मात्मा बनते हैं, वह सब है हद की बाते, यह है धर्माव मास, धर्माव वर्ष, यह है धर्माव युग, यह लीप जन्म ब्रामनों का एक ही है, ब्रामन है चोटी, फिर तुम देवता बनेगे, लीप जन्म मन द्विच, ब्रामनों को कहा जाते हैं न, द्विच, एक ही जनम में दूसरा जनम हुआ, मरना तेरी गली में, जीना तेरी, तो उस गली से मर गए और दूसरा जन्म हुआ, तो बाबा कहे, यह लीप जन्म ब्राम का एक ही है, ब्रामन है चोटी, फिर तुम देवता बनेंगे, अब तुम जानते हो, बाबा हमको गले का हार बनाते हैं, हम आत्मय निराकरी दुनिया में रहती है, बाब खुद कहते हैं, तुम जब अशरीरी थे, तुम मेरे पास रहते थे, अभी तुम समझ गए हो, हम पह पहले पहले सत्यूग में आएंगे, वहां है देवी देवता धर्म, वहां पुर्शार्थ करने की जरूरत नहीं, पुर्शार्थ संगम पर ही किया जाता है, सत्यूग में पुर्शार्थ की बात ही नहीं, संगम योग यह है, और जो संगम होते हैं, उनकी आयू नहीं गिनी जाते हैं इस संगम की आयूवे बहुत छोटा सा यूग है इस संगम यूग में ही बाप आकर इनको बदली करते हैं बाकी उन यूगों का कुछ नहीं है दो कला कम होने से राज्य बदली होता है यह तुमको साक्षातकर होता है कैसे राज्य देते हैं सोर्यवन्शी वाले कैसे चंद्रवन्शी वालों को राज्य देते हैं संगम युग में बाप आकर पतीतों को पावन बनाते हैं, इसलिए इस युग की आयू जब से बाप आया है तब से गिनेंगे, नहीं ब्रह्मा के साकार जन्म, नहीं दादा लेखराज की आयू नहीं गिनी जाती है, बाबा कहे पतीतों को पावन बनाने बाप आता है, इसलिए इस युग की आयू जब से बाप आया है तब से गिनेंगे, तो जरूर वह आया हुआ है, वही ज्यान का सागर है, उनकी मुखवँशाली, ज्यान नदियां, ये ब्रह्मा कुमार कुमारियां है, इनसे ही ज्यान पा बाबा ने कहा है, कोई ऐसी नई चीज बनाओ, जो समझाना सहज हो, उसमें तरीमूर्ती शिव जैनती लिखो, बाबा डाइरेक्शन देते हैं, परंतु बनाने वाला हुश्यार चाहिए, इस ज्यान यग्यमें विग्न भी किसम किसम के पड़ते हैं, फिर सर्विस धिली हो जाती है, शिव जैनती आई की आई, बड़े धुमधाम से मनानी है, तावा कहे, इस बार की शिव जैनती बड़े धुमधाम से मनानी है, देहली में तो बहुत धुमधाम हो सकती है, दोनों के कोट ओफ आम्स दिखाएंगे, हम अपनी ईश्वर ये बात करते हैं, बात है ही कल्यान करें, बच्चे भी औरों का कल्यान करते रहते हैं, तो बाप देख कर खुश होता है, कहा जाता है, charity begins at home, मित्र संबंदियों को भी समझाना है, नई तो उल्हना देंगे, वही आत्में अंत्में उल्हना देंगे, points बहुत अच्छी मिलती है, चित्र भी अच्छे है, माला भी कितनी अच्छी है, रुद्र माला बन, फिर विश्नो की माला बनती है, तुम ब्रामन हो, सच्ची सच्ची गीता सुनाने वाले, सच्ची सच्ची यात्रा का रास तुम समझाते हो, यहां बैठे तुम याद के यात्रा में रहो तो पाप भस्म हो जाएंगे तमो प्रधान से सतो प्रधान बनने का और कोई उपाई नहीं है योग की बहुत महिमा है मेहनत भी इसी में है बहुत तुफान आते हैं सहज भी है तो मुश्किल भी है तुम्हारी योग तपस्या के भी चित्र है राजाई का भी चित्र है राज योग से तुम देवता बनते हो तुम राज रिशी हो वह थ्योग रिशी है तुमको नैचरल जटाए है अभी हम साब बाबा के गले का हार है सब भाई भाई है तुम आपसे बर्सा भी मिलता होगा प्रजा पिता ब्रह्मा भी गाया हुआ है वह निराकार पिता ये साकार पिता शंकर के लिए दिखाते हैं आख खुली और विनाश हुआ शंकर को पारवती गनेश आदी दिख़ला कर ग्रहस्ती बना दिया है अंदश्र धा बहुत है बाब कहते हैं मैंने तुमको शहुकार बनाय था तुमने मंदिर बना कर शास्त्र बना कर दान कर फाल्तू खर्चा करते करते क्या हो गया दुर्गती को पालिया यह भी ड्रामा में नूद थी तब तो बाप बैठ समझाते हैं बाबा तुम को त्रिकाल दर्शी बनाते हैं तीनों कालों का ज्यान तुम्हारी बुद्धी में है अच्छा मीठे मीठे सिकिलधे बच्चो प्रती मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुट मॉनिंग रुखानी बाप की रुखानी बच्चो को नमस्ते हम सब रुखानी बच्चो की रुखानी मात पिता बाप दादा को याद प्यार गुट मॉनिग और नमस्ते शुक्रिया बाबा शुक्रिया आज की मुर्ली से धाना के लिए मुख्य सार है पहली पॉइंट यह धर्माओं यूग है इस समय धर्मात्मा बनना है, सबका कल्यान करना है, मुक्ती और जीवन मुक्ती में चलने का रास्ता बताना है दूसरी पॉइंट, हमारी यह गौडली स्टूडन्ट लाइफ है, बेहत का बाप हमको पढ़ा रहे हैं, इसी खुशी में रहना है आज का बाप दादा का मदुरवर्दान हम बच्चों के प्रती है योग की करंट के वाइब्रेशन द्वारा किले को मजबूत करने वाले यग्य रक्षक हवा योग की करंट के वाइब्रेशन द्वारा किले को मजबूत करने वाले यग्य रक्षक हवा जैसे ब्राह्मन फैमिली बढ़ाने की प्लैनिंग करते हो ऐसे अब यह भी प्लैन करो जो कोई भी आत्मा ब्राह्मन परिवार से किनारे नहीं हो जाए किले को ऐसा मजबूत बनाओ जो कोई जा नहीं सके जैसे चारो और करंट की तारे लगा देते हैं तो आप भी योग के वाइब्रेशन द्वारा करंट की तारे लगा दो जब इस यग्य के किले को अपने योग के पावरफुल वाइब्रेशन द्वारा मजबूत बनाने का संकल्प इमर्ज हो तब कहेंगे यग्यरक्षक तब तक नहीं कह सकते हैं। आज का स्लोगन है जिसका कर्म साधारन होते भी स्थिती पुर्शोत्तम हो। ज्यानी तु आत्मा व है जिसका कर्म साधारन होते भी स्थिती पुर्शोत्तम हो। अच्छा, ओ शार।